नमस्कार बहुत स्वागत है आपका जीनियूस की खास पेशकर जोतिश गुरू में मैं हूँ आपके साथ जोतिश गुरू शिरो मनी सचे मित्रो आज हम दैनिक राशीफल की चर्चा तो करेंगे ही साथ ही आपके प्रश्णों का जवाब देने का हर संबब प्रयास किया जाएगा लेकिन अगर आपके मन में कोई प्रश्ण है उस प्रश्ण को आप पहले से ही तयार रखिएगा देखे समय का अभाव होने के कारण हम कम समय में ही आपके प्रशन का जवाब तो देंगे लेकिन आपका प्रशन एकदम से सठी को इस बात का आप ध्यान रखेगा मित्रो चार महा उपाए भी आपके साथ साजा करेंगे शुरुवात करते हैं हर दिन के तरह आज भी पंचांग से दिनांग पाँच जुलाई दो हजार चौबिस दिन शुकरवार आसाड मास क्रिश्न पक्ष की अमावस्याति थी नक्षत्र होगा आर्द्रा चंद्रमा में थुनराशी में रहें रहेंगे वहां संचरन करेंगे और राहुकाल का समय भी आपको बताता हूँ इस समय थोड़ा सा आपको सावधान रहना है सोबह साड़े दस से बारा के मत दे किसी नए कारे की शुरुआत नहीं करनी है वरना कारिय बिगणने की संभावना कुछ जादा होगी देशा शूल होगा आज पस्चिम दिशा कोई भी व्यक्ती पस्चिम दिशा की और यात्रा ना करें कहीं न कहीं यात्रा बिगर सकती है मित्रो अगर आपके मन में कोई प्रश्ण है आप हमारा नंबर नोट करिए और निसंग कोच मुझे कॉल करिए डारेक्ट आपकी मेरी बात होगी अपने प्रश्ण को बिलकुल तयार रखिएगा आगे के और बढ़ते हुए अवगत कराते हैं आज के दिव्वे महमंत्र से ओम हरीम नमहा आज शुकरवार का दिन है कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिति है आसाड मास है तो भाई इस महमंत्र को नोट करिए लाल चंदन की माला लीजिए लाल या पीले रंका आसन ले लीजिए उत्तर या पूर्वदिशा की और चहरा करिए ओम हरीम नमह मंत्र का कम से कम 108 बार जाब करिए हर तरीके से आपके परिवार से नकारत्मक्ता का नाश होगा नकारत्मक्ता खत्म होगी अगर आप अपने आपको एस सुरक्षित महसूस करते हैं तो मित्रो एक लोटा जल लीजिएगा इस मंत्र का जाब करके उसे अभिमंत्रित करके इस जल का सेवन कर लीजिए आए मित्रो अब आपको अवगत कराते हैं आज के शुप समय से आज का शुप समय आपके समक्ष है सुभा साड़े साथ से नो के मध्धे ये समय रहेगा इस दोरान कोई भी महत्तोपूर्ण कारे करना है तो करिए नए किसी कागस पर हस्ताक्षर करने हैं नए किसी कारे की शुरूआत करनी हैं नए किसी डील के लिए आपको जाना है तो ये उप्योगत आपके लिए समय है इस समय का उप्योग करना कहीं न कहीं आपको लाभवरत करेगा आईए मित्रों बात करते हैं पहले उस महा उपाय की जो धन की तमाम समस्याओं को चाहे कितने भी समय पुरानी की समस्या हो आज गह समस्या खत्म होगी करिए ये महा उपाय ओम धनाय नमहा देखिए इस मंत्र को नोट करिए ओम धनाय नमहा इस महा मंत्र का कमल गट्टे की माला से कम से कम 108 बार जाप करिए और छोटी कन्याओं को आज के दिन से मिठाई या उपाहार देना शुरू करिए शुकरवार का दिन है अधवुदा आपको लाब होगा यह उपाय बहुत पुराना है आईए मित्रो आगे के ओर बढ़ते हैं अब आपको अवगत कराते हैं उस अचूक सिद महा उपाय से जो नौकरी व्यापार की सभी समस्याओं को खत्म कर सकता है मित्रो आज अम आवस्य का दिन है एक छोटा सा उपाय आपको जरूर करना चाहिए एक रुपे का सिक्का मात्र एक रुपे का सिक्का और एक साबुत सुपारी भगवान गणेश को अर्पित जरूर करिए ओम श्री गणेशायनमा मंत्र का जाब आपको करना है मात्र साथ बार यह जाब करिए भगवान मंगल मूर्ती के आशिरवाद से आपका कारिय सिद्ध होगा नोकरी व्यापार की सभी समस्याइं खत्म होंगी आईए मित्रों बात करते हैं तीसरे उस अचूक सिद महाँ पाई की जो आपकी सेहत को अच्छा करेगा अगर आपको सिहत में कुछ न कुछ परेशानी बनी रहती है दोस्तों तो प्रते दिन तामबे के बरतन में रखा हुआ पानी जरूर पीजिये तो अच्छा के रोगशान्त होंगे और कहीं न कहीं शरीर निरोगी होगा आए मित्रो आगे के रुबढ़ते हुए बात करते हैं उस अच्छूक सिद्माव उपाय की जो हर दुख परेशानी संकट से जरूर बचाएगा मित्रो अगर आप बहुत समय से परेशान हैं तो साथ साबुत चावल मात्र साथ साबुत चावल के दाने और थोड़ी सी मूंग मनो कामना बोलते हुए शिविलिंग पर चड़ाईए और संबव हो तो ओम सांब सदा शिवाय नमा ओम सांब सदा शिवाय नमा मंत्र का यथा संबव जाब करिये यह चोटा सा उपाए आपको हर दुख परिशानी संकट से जरूर बचाएगा तो मित्रो आज हमने आपको देनिक राशीफल बता दिया चार महा उपाए बता दिये लेकिन अगर आपके मन में कोई प्रशन है तो आप हमारा नमबर नोट कर लीजिए कल आप से फिर मुला कात होगी दीजिये मुझे इजाज़त देखते रे येजी निवस नमस्कार